नमस्कार मैं हूँ आपके साथ लक्षमी और आप देख रहे हैं देश का पहला समझाने वाला बुलेटिन खबर तो समझे इस आदे घंटे में हम आपको खबर तो दिखाएंगे ही साथी खबरों की पेचीदगी भी सुलचाएंगे तो वो कौन सी होगे मुखी खबरें जिस पर होगी हमारी खासता और पर नजर पहले वो जान लेते हैं तो देखें आज की चार बड़ी खबरे कौन कौन सी रहने वाली है वो आपको बताते हैं पहली खबर होगी भ्रहम की सियासत ये आपको डीटेल में समझाएंगे कि आखिर नितीश कुमार को लेकर के भ्रहम कौन फैला रहा है फेक वीडियो का सियासी खेल भी आपको समझाएंगे कि नितीश कुमार का एक फेक वीडियो वारल हो रहा है इसके पीछे किस तरीके से सियासत हो रही है और उसके बाद फिर कॉंग्रेस और विनेश फोगाट पर ब्रिज भूशन के आरूप क्या लगे हैं वो भी आपको बताएंगे मौत वाली दोड को भी आपको आगे डिटेल में समझाएंगे साधे गंटी के बोलेटिन में लेकिन इसके अलावे और भी कई खबरे होंगे जो आपको बताएंगे बस आप देखते रहेंगे खबर तो समझेए सोशल मीडिया पर लालू प्रिसाद से नितीश कुमार की मुलाकात का एक वीडियो वारल किया जा रहा है लेकिन नितीश कुमार ने ये साफ कर दिया कि वो अब कभी आरजेडी के साथ नहीं जाएंगे नितीश के बयान के बाद लालू प्रिसाद की बेटी रोहनी अचारे ने सोशल मेडिया एक्स पर एक पोस्ट लिखा जिस पर प्रतिकरियाओं का दौर तेज हो गया है तो ऐसे में सवाल लिए उठता है कि नितीश कुमार को लेकर कि आखिर भ्रम कौन फैला रहा है देखे रिपोर्ट कभी नहीं जाओंगा अगले ही दिन आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद की सिंगापूर में रहने वाली बेटी रोहनी आचारे ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर लिखा कल तीज के दिन किसी ने फिर से जूटी कसम खाई अब कहीं नहीं जाएंगे तेरे नाम का ही सिंदूर लगाएंगे तेरे साथ ही निभाएंगे कौन विश्वास करेगा जो करेगा वो धोखा खाएगा रोहनी आचारिया का पोस्ट आते ही फिर प्रतिक्रियाओं का दौर तेज हो गया पूरा का पूरा राजत का कुनवा सिर्फ और सिर्फ अफवाद फैलाने में लगा हुआ है नितीज जी और दालो जी के मुलाकात का दो साल पूराना वीडियो ये लोग जान बुश कर प्रपगंडा फैलाने के लिए सोसल वीडिया पर वाइरल कर रहे हैं आर्जे जी के लोग भरम पेदा करना चाते हैं जब कि आपको जानकारी होगी कि जब इंडिया गठभंदन में नितीज जी थे इनके साथ है आर्जे जी के द्वारा काती हमान हुआ था उस बात को भी नितीज जी भूले नहीं सवाल है कि नितिश कुमार को लेकर आखिर कौन भरम पहला रहा है क्या नितिश कुमार को लेकर अब भी आर्जे डी आशानवी थे अगर नहीं तो फिर रोहिणी आचारिया ने सोशल मीडिया पर ऐसा पोस्ट क्यों लिखा हाला कि नितिश कुमार ने अपनी स्थिती पूरी तरह साफ कर दी है कोई किसी तरह के मुगालते में न रहे सवाल है कि क्या दोहजार पचीज के विधानसवा चुनाओं के पहले NDA में दरार डालने की मदुशा से नितिश कुमार को लेकर भरम पहलाया जा रहा है अगर हां तो क्या सच में इस पूरी कावायत के पीछे आरजेडी है निउजेटीन के लिए पटना से शैलेंदर कुमार और दिल्ली से अमितेश सिंग के साथ ब्योरो रिपॉप्ट तो नितिश कुमार को लेकर के कौन भरम फैला रहा है और उसके पीछे मकसद क्या है ये समझाएं उसके पहले जरा आकणों के जरीए ये जान लीजे कि नितिश कुमार जब जिस गटबंदन के साथ रहे उसका क्या हुआ तो देखें नितिश कुमार का साल 1995 से बीजे पी के साथ गटबंदन रहा है बीजे पी से मिलकर ही नितिश कुमार ने लालू परिवार को सत्ता से बाहर किया साल 2005 में नितीश कुमार ने बीजेपी के साथ मिलकर विधान सभा का चुनाव लड़ा और 15 साल के लालू और राबडी के शाशन को सत्ता से उखाड फैगा 2005 के बाद के अगर बात करें तो 2005 के बाद पहला लोग सभा का चुनाव 2009 में उस समय तक बिहार से उखडने के बाद भी संसद में यानि की लोग सभा में आरजेटी के संसदों की संख्या अच्छी खासी थी लेकिन साल 2009 में नितीश कुमार बीजेपी के साथ चुनाव लड़े और NDA ने 40 में से 32 सीटें जीत ली साल 2010 में भी नितीश कुमार बीजेपी के साथ ही चुनाव लड़े ये इस गडबंधन का चरम काल था हालात का अंदाजा इसी बाद से आप लगा सकते हैं कि NDA की खाते में बिहार विधान सभा की 243 में से 206 सीदे चली आई अकेले नितीश कुमार की पार्टी पूर्ण बहुमत से महज 7 सीट पीछे थी आरजडी महज 22 वधायकों वाली पार्टी बन करके रह गई लेकिन साल 2013 में नितीश का बीजेपी से साथ चूट गया और साल 2015 में नितीश कुमार ने आरजडी के साथ महा गटबंधन बनाकर बिहार विधान सभा का चुनाव लड़ा नतीजा ये हुआ कि महा गटबंधन को बिहार की 243 सीटों में से 178 सीट पर जीत मिली और पूर्ण बहुमत के साथ बिहार में महा गटबंधन की सरकार बनी लेकिन 2017 में नितीश कुमार आरजडी से अलग हुए 2019 का लोकसभा चुनाव नितीश कुमार ने बीजेपी के साथ लड़ा तब मोदी और नितीश के जोडी ने ऐसा करिश्मा किया कि NDA को 40 में से 49 सीटों पर जीत मिली महा गटबंधन में कॉंग्रेस को महज एक सीट पर ही संतोश करना पड़ा जबकि आरजडी का तो खाता भी नहीं खुला साल 2020 की अगर बात करें तो 2020 में भी नितीश कुमार की पार्टी जेडियो और बीजेपी के साथ चुनाव लड़ी NDA को 125 सीट पर जीत भी मिली और बिहार में एंडिय की बहुमत वाली सरकार भी वनी साल 2024 का चुनाव भी नितीश कुमार ने बीजेपी के साथ एंडिय के बैनर तले लड़ा और एंडिय को 40 में से 30 सीटे मिली जिनके मोधी की तीसरी सरकार बनाने में एहम भूमिका भी रही यानि कि जब जब नितीश जिस गटबनन के साथ रहे जीत उसी की हुई अब देखे भ्रम फैलाने वाली सियासत को जब आपको समझाते हैं और ऐसा क्यों किया जा रहा है वो भी जब जब समझे तो देखे आज की तारिक की बात करें तो आज की तारिक में एंडिय बहुत मजबूत इस्तिती में है अब 2020 की तरह चिराख फैक्टर की भी कोई गुंजाईश नहीं है तो ऐसे में साल 2025 का चुनाव विपक्ष के लिए बहुत मुश्किल साबित हो सकता है एंडिय निताओं का कहना है इसलिए एंडिय में दराज डालने की कोशिश की जा रही है विपक्ष जो है खास करके आरजडी की मंद्शा जो है नितीश और बीजेपी को अलग गलग करने की है अगर ऐसा ना हो सके तो कम से कम जनता में भ्रहम की स्थिती पैदा हो भ्रहम की स्थिती में विपक्ष जो है खास करके आरजडी को फाइदा हो सकता है और यही बज़ा है कि नितीश कुमार ने स्पष्ट कर दिया है कि वो अब कहीं नहीं जाने वाले हैं वो बीजेपी के साथ ही रहेंगे सोशल मेडिया पर आरजडी एध्यक्ष लालू परसाथ से सीम नितीश कुमार के मुलाकात का एक वीडियो वारल हो रहा है नितीश कुमार के इस वारल वीडियो की नियूजेटी ने परताल की नियूजेटीन के परताल में क्या कुछ निकल कर आया वो भी आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको यह बता दें NDA निताओं ने RGD पर भ्रम फैलाने का आरोप भी लगाया है सोशल मीडिया पर RGD अध्यक्ष लालू प्रसाथ से CM नतीश कुमार के मुलाकात का एक वीडियो वाइरल हो रहा है वाइरल करने वाले ये दावा कर रहे हैं कि ये वीडियो लालू प्रसाथ के सिंगपूर से इलाज कराकर लोटने के बाद का है इस दावे के बाद बिहार के सियासत गर्मा गई है तो जिस तरह से वो अलट पलट कर रहे हैं उनका लोगों का विश्वाश उचके उपर से तूट गया है और कोई चीक नहीं ये मुकफिर पढ़ दिमाए एंडिये नेतावने आरोप लगाया है कि ये वीडियो पुराना है और आरजेटी से जुड़े हुए लोग इस वीडियो के जरीए भर्म फैलाने की कोशिश कर रहे हैं ये के आरजेटी के लोग भर्म पैदा कर रहे हैं पुरानी तस्वीर पुरानी बाइट ये सब चला रहे हैं क्योंकि आरजेटी को मालूम है कि दोहजार पचीस में फ़र से नितिश कुमार जी के नितुरत में एंडिये सरकार बनाएगी नियूजेटीन ने भी इस वाइरल वीडियो के जरिये किये जा रहे है दावे की परताल की नियूजेटीन की परताल में ये वीडियो 5 सेतंबर 2022 करे लिका है यानि दोनों की मुलाकात के पुराने वीडियो को हाल का वीडियो बता कर वाइरल किया जा रहा है मतलब ये कि न्यूजेटीन की पर्ताल में वीडियो को लेकर किये जा रहे दावे फेक निकुने यही नहीं, सीम नितीश और तेजस्वी यादव की मुलाकात को लेकर के भी अफवाहों के बाजार को गर्म किया गया जबकि तेजस्वी यादव नेता प्रतिपक्ष की हैसियत से सूचना आयुक्त की न्यूक्ती को लेकर सीम से मिले थे पूर्व डिप्टी सीम या कहें कि नेता प्रतिपक्ष महतपूर्ण मसलों को लेकर सीम से मिल सकते हैं इसके राजनितिक माइने नहीं होते हैं, लेकिन हाल के दिनों ने सोशल मीडिया पर कुछ लोग आरजेडी से CM की नजदी की को लेकर भ्रह्म फैला रहे हैं, जबकि CM नितीश कई मौके पर साफ कर चुके हैं कि वो हमेशा के लिए BJP के साथ हैं। अगले साली विदान सबा का चुनाव होगा। तो अभी से ही राजनितिक दल जो हैं, वो मुद्दा और माहल बनाने में जुटे हुए हैं। पहले का है ये पुराना वीडियो है, तो पुराने वीडियो को भी लोग आज का समझ सकते हैं, कन्फ्यूजन क्रियेट हो सकती हैं। इसकी वज़े से BJP और जेडियू के कारिकरता भी कन्फ्यूज हो सकते हैं। तो इसके साथ ही वीडियो के जरिए BJP और जेडियू में खटास पैदा करने की कोशिश की जा रही हैं। ताकि NDA कमजोर हो या फिर वोटर में भ्रम फैदा हो इसका फाइदा विपक्ष यानि की इंडिया लाइन्स को मिल सकता है। और यही वज़ा है कि जेडियू और BJP निताओं का ये कहना है कि आजेडि की निता जो हैं वो भ्रम फैलानी की कोशिश कर रहे हैं ताकि जनता कन्फ्यूज हो चलि बढ़ते हैं खबरों में आगे देखें। प्रियंका गांधी और राहूल गांधी। क्या बेटियों के कंधे पर हतियार रखकर कॉंग्रिस ने चलाई सियासी गोली। विनेश, ओगट और बजरंग पूनिया के कॉंग्रेस में शामिल होने पर WFIA के पुर्व अध्यक्ष और BJP नेता ब्रिजभूशन शरण सिंग ने बड़ा बयान दिया है। प्रिजभूशन ने आरोप लगाते हुए कहा कि 18 जनवरी 2023 में जब जंतर मंतर पर धरना शुरू हुआ था तो मैंने पहले दिन कहा था यह खिलाडियों का आंदोलन नहीं है। इसके पीछे कॉंग्रेस है विशेशकर, भूपेंद्र हुड़ा, प्रियांका गांधी और राहुल गांधी। शुरू से कांग्रेस इस खड़ी अंतर में सामिल थी, ये पूरी स्क्रिक्ट 18 जनुरी के पहले लिखी जा चुकी थी और जिसका ड्रामा का अंतर्ण क्लाइमेक्स उकल निकल करके देश की जनता के सामने आया। विनेश फोगाट पर तीखा हामला करते हुए प्रिजभूशन सिंग ने कहा क्या ये सच नहीं कि एशियन गेम्स में बजरंग बिना ट्रायल के गए थे। मैं कुष्टी के जानकारों और विनेश फोगाट से पूछना चाहता हूँ कि क्या एक खिलाडी एक दिन दो वजन में ट्रायल दे सकता है। क्या वजन के बाद पांच घंटे तक कुष्टी रुकवाई जा सकती है। ब्रिजभूशन शरण सिंग ने कहा कि आप कुष्टी जीत के नहीं गई थी, आप चीटिंग करके गई थी, जूनियर खिलाडियों का हग मार कर गई थी, भगवान ने वही सजा दी है आपको। प्रिजभूशन शरण सिंग ने कहा कि आज ये बात सच साबित हुई कि इस पूरे आंदूलन में जो हमारे खिलाफ साजिश के तहत किया गया, उसमें कॉंग्रेस शामिल थी और इसका नित्रतूर भूपेंद्र हुड़ा कर रहे थे, हाला कि बजरंग पूनिया ऐसे आरुपों को खलत बता रहे आपको बता दें कि साल 2023 में महिला पहलवानों ने भारतिय कुष्टी संग यानी WFIA के ततकालिन अध्यक्ष ब्रिजभूशन शरण सिंग पर यौन सोशन के आरुप लगाए थे, उनकी गिरफतारी की मांग पर बजरंग पूनिया, बिनेश फुकाट और साक्षी मलिक की अगवाई में पहलवानों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिया, इसकी बज़ा से ब्रिजभूशन पुष्टी संग के अध्यक्ष पत से तो हटे, बीजेपी ने उनका लोगसफा का टिकट भी काट दिया, तब ब्रिजभूशन शरण सिंग ने आरुप लगाया था कि इस पूरे घटना क्रम के बीचे कॉंग्रेस की साजिस है, प्यूर रिपॉशन के आरुप क्या हैं वो भी जान लीजे, तो देकि साल 2023 में महिला पहलवानों ने भारतिय कुष्टी संग के ततकालीन अध्यक्ष ब्रिजभूशन टरन सिंग पर यौन सोशन के आरुप लगाये थे, उनकी गिरफतारी की मांग की गई थी, और उनकी गिरफतारी की मांग पर बजरंग पुनिया, विनेश फुगाट और साक्षी मलिक की अववाई में पहलवानों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर धर्णा दिया था, और ये धर्णा करीब 140 दिन तक चला था, तब ब्रिजभूशन शरंग सिंग ने आरोप लगाया था कि इसके विरोत के पीछे पहलवान नहीं है, इसके पीछे कॉंग्रेस है, ब्रिज भूशन शरन सिंग ने कहा था कि विनेश फुगाट का मेरे खिलाप आरूप लगाना कॉंग्रेस की सोची समझी साजिश है हाला कि ओलंपिक में विनेश फोगाट ने अच्छा प्रदर्शन किया और विनेश फोगाट के प्रदर्शन पर पूरे देश को गर्व है लेकिन कॉंग्रेस जोईन करने पर बिजभूशन शरन सिंग का कहना है कि मैंने जो आरोप लगाये थे वो सच साबित हो रहे हैं उनके कॉंग्रेस जोईन करने के बाद अब सियासत काफी ज़ादा गर्म है और पुराने मुद्दे जो हैं एक बर फिर से उठाई जा रहे हैं और ऐसे में बिजभूशन शरन सिंग मुखा रोके कह रहे हैं कि पहले भी हमने कहा था कि इस आंदोलन के पीछे कॉंग्रेस का हाथ है बरते खबरों में आगे उत्पात सिपाही बहाली भरती बे दोडने वाली एक और अभिरती की मौत हो गई मृतिका का नाम आरती किरकिटा है जो राची के मांडर के चानहूं की रहने वाली थी आरती ने 31 अगस्त को साहिब गंज में दोड लगाई थी जो उसके जिन्दगी की आखरी दोड साबित हुई लगबक सब्ता अगर अस्पताल में मौत से लड़ते लड़ते आखिरकार अबारती जिन्दगी की जंग हार गई और इसी के साथ ही मृतिकों की संख्या में भी जाफा हो गया रिपोर्ट देखे कहा तो दोड रोजगार के लिए लगाई थी अधूरे ख्वाबों को पूरा करने के लिए लगाई थी और कहा अब ये दोड जिन्दगी पर भारी पड़ गई उत्पाथ सिपाही बहाली भरती में दोडने वाले एक और अभ्यरती ने खामोशी की चादर ओड ली मौत ने उसे अपने आगोश में ले दिया मौत का नाम आरती किरकिटा है जो राची के मांडर के चानों की रहने वाली थी और बर्दी से उसे बेहत प्यार था तभी तो 31 अगस्त को साहिब गंज में जिजान से दोड़ी आरती उसने तै समय में दोड पूरी कर ली लेकिन बर्दी पहनने का उसका ख्वाब भूरा नहों सका मेदानता अस्पताल में इलाश के दौरान उसने दम तोड़ दिया दो साल पहले यारती की शादेवे थी वह बहुत ही बेताब थी कि एक वार बर्दी पहन सके और बर्दी पहनने किसी बेताबी ने उसे ट्रेक पराने के लिए मजबूर किया बहुत खलता है ऐसे बे समय किसी का चले जाना और जारखड में उतपात सिपाही बहाली भर्ती के दौरान मौत का एक सिलसला सा चल पड़ा है जो पीछे छोड़ गया है कई सवाल जिनका फिलहाल कोई संतोष जनक जवाब नहीं है किसी के पास किसी के भी पास नहीं मौत का जो आकड़ा है वो बढ़का रफ तेरा हो गया है ऐसे में इसमें सियासत भी अवजारी है संजे कुमार सिना नीजेटीन राची तो आईए पहली ये जान लीजे कि जारखंड में उत्पास सिपाही भरती में कहां कहां और कितने अभीर्थियों के मौत हुई तो देखे राची में एक, जमशेदपूर में एक, साहिब गंच में दो, हजारी बाग में दो, गिरडी में दो और पलामू में छे इतने अभीर्थियों की इस दोड में मौत हो गई आपको बता दें कि लगतार हो रही मौत के बाद ये मामला काफी जादा गरमाया और इसको रेकर के काफी जादा अब सियासत भी होने लेगी है लगतार हो रही मौत के बाद दोड की तारिखों को बदला गया 3 सितंबर को होने वाली दोड अब 10 और 11 सितंबर को होगी जबकि 4 सितंबर को होने वाली दोड एक्स्टेंड कर दिया गया 12 और 13 सितंबर को अब ये दोड होगी तो देखे वहीं अब तक सबसे जादा मौत के अगर बात करें तो पलामू में होई है लेहाजा पलामू में अब कोई दौड नहीं होगी पलामू सेंटर पर होने वाली दौड को दूसरे सेंटर पर ट्रांसफर कर दिया गया है ये 19 और 20 सितमबर को होगी तो अब ये समझना जरूरी है कि आखिर मौत की वजहें क्या क्या है हाला कि पूरे दावे के साथ तो कोई नहीं बता सकता लेकिन आपको ये बता दें कि पल्मोनोलोजिस्ट मानते हैं कि कोरोना संक्रमन के बाद इस तरह के मौत के मामले बढ़े हैं और अब भी इसकी ठोस व तीसरी वज़ए ये भी है कि गर्मी और उमस के कारण भी अभीयरतियों के मौत हुई हो जिसकी वज़ए से अभेयरति जो है मौत उनका समभवाना जा रहा है तो वहीं कई लोग ये भी आरोप लगा रहे हैं कि अगर स्वास्ते विवस्ता ठीक होती और बेहोश होने वाले अभियर्तियों को समय पर समोचित इलाज मिलता तो शायद अभियर्तियों की जान बचाई जा सकते थी और इसे के साथ इस बुलिटिन में फिलाल के लिए इतना ही तमाम खबरों लिए आप देख देख रहे हैं न्यूस एटी